किसान साथियों, गन्ना बुआई का समय बिल्कुल नज़दीक है और हर किसान चाहता है कि वो अपने खेत से, अपनी फ़सल से ज़्यादा से ज़्यादा उत्पादन ले। किसान साथियों, इसी के कारण किसान पूछते हैं कि भाई सबसे बढ़िया बुआई कौन सी है? ट्रेंच विधि है, रिंग पिट विधि है, कौन सी बुआई से हम गन्ना लगाएँ जिससे हम अच्छा उत्पादन ले सकें। कई किसान पूछते हैं कि भाई कौन से ऐसे खाद हैं जिनका इस्तेमाल हमें बुआई में करना जिससे हमारा गन्ना सबसे तगड़ा हो जाए। तो किसान साथियों, इस सवाल पे मैं सिर्फ यही कहूँगा कि हमारे बड़े बुज़ुर्ग खेती करते आ रहे हैं बहुत सालों से और उन्हें बहुत अनुभव है। आज ये ट्रेंच विधि शुरू हुई है पाँच साल दस साल से और ज़्यादा तो ये चलन में दो चार साल से ही आई है। रिंग पिट विधि के तो उससे भी ज़्यादा कम खेत है। तो आप अगर 28 इंच पे बुआई कर रहे हो और आप अगर अच्छा गन्ना ले रहे हो तो आप 28 इंच पे ही बुआई करें। अगर आप चाहते हैं कि भाई नहीं मुझे तो ट्रेंच विधि पे जाना, तो सबसे पहले तो मैं कहूँगा कि आप प्रैक्टिकल करके देखें। थोड़े खेत में, अपने दो बीघे, चार बीघे, पाँच बीघे के एक खेत में प्रैक्टिकल करें, तब कोई फैसला ले कि भाई हाँ मुझे ट्रेंच विधि पे जाना है या नहीं जाना। क्योंकि किसान साथियों, करे बिना आप बिल्कुल नहीं आ, फैसला ले सकते कि भाई मुझे एक चीज़ करनी चाहिए नहीं, दूसरे के अनुभव पे बिल्कुल ना चले। आपको मैं ट्रेंच विधि की सबसे पहले तो सच्चाई बताऊँगा, फिर हम खादों पे आएँगे, फिर 28 इंच की भी आज मैं बात करूँगा इस वीडियो में। किसान साथियों, मैं आपको बिल्कुल सच्चा अनुभव बताऊँ, बहुत अच्छे अच्छे किसान जो कई सालों से ट्रेंच विधि कर रहे, कई कई सौ बीघे के किसान हैं और उनका गन्ना अगर आप देखोगे तो कहोगे कि बहुत ज़बरदस्त गन्ना खड़ा है। वो किसान भी ये कहते हैं कि मनोज भाई ट्रेंच विधि में बिल्कुल भी आप अच्छा उत्पादन नहीं ले सकते। मैं ये नहीं कह रहा कि ट्रेंच विधि खराब है या कुछ है, जैसा कि मैंने पहले बताया किसान साथियों अपने करने पे होता है, लेकिन 10 में से 9 किसानों का अनुभव मैं आपको बता रहा हूँ जिनका कहना यह है कि मनोज भाई ट्रेंच विधि में आप अच्छा उत्पादन ले ही नहीं सकते। खासकर सिंगल लाइन ट्रेंच जो 60 इंच पे करी जाती है, ये एक मिथ है कि भाई इसमें तो 80 लिगड़ गया, 90 लिगड़ गया, 100 लिगड़ गया। 10 में से 8 किसानों का कहना यह है, और अगर आप उनका गन्ना देखोगे तो आप कहोगे कि हाँ कुछ गन्ना खड़ा है, तो उन्होंने भी कुछ सोच समझ के ही ये बात कही होगी। इसीलिए मैं कहता हूँ कि अगर आप अच्छा गन्ना 28 इंच पे ले रहे तो किसान साथियों उसको बिल्कुल भी तब्दील ना करें। उसमें आपका अनुभव है, बहुत सालों से आप खेती कर रहे हैं 28 इंच पे, उसी में ही सुधार करें। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि आप दूरी घटा के या बढ़ा के ज़्यादा गन्ना ले सकते हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। सबसे आसान अगर कोई गन्ना विधि है तो वो 28 इंच है।
अट्ठाईस इंच में आप सबसे ज़्यादा गन्ना निकाल सकते हैं। अट्ठाईस इंच में आप बिल्कुल भी परेशानी नहीं मानो कि भाई मेरा थोड़ा कम जमा आया, थोड़ा कम भी आएगा, गन्ना भी हाथ करेगा, फिर भी आप अच्छा उत्पादन ले जाओगे। लेकिन ट्रेंच विधि में आप बिल्कुल भी उत्पादन अच्छा नहीं ले सकते। यहाँ तक कि जो बड़े किसान हैं और जिनको बिल्कुल भी 28 पे नहीं जाना या दूरी नहीं घटानी, जिन्हें ट्रैक्टर से ही छोटे छोटे ट्रैक्टर से ही खेती करनी है, उन्होंने यहाँ तक करा कि भाई पाँच फुट पे ही बहुत समी, पाँच इंच की दूरी पे ही दूसरा खोड़ निकल जाए, ऐसे लेजर बनवाए और तब वो खेती कर रहे। कहने का मतलब ये है कि बिल्कुल भी आप सिंगल लाइन पे अच्छा उत्पादन नहीं ले सकते। तो अगर आपको करनी है तो सबसे पहले आप करके देखें। दूसरा रिंग पिट पे भी मैं आता हूँ। कई किसान पूछते हैं, मनोज भाई पूरा साल भर हो गया आप रिंग पिट की वीडियो नहीं बना रहे। जैसा मैंने कहा किसान साथियों, गन्ना देखने में बहुत अच्छा लगता है रिंग पिट का भी, लेकिन उसमें बहुत ज़्यादा काम है। बहुत ही साल भर आप उसमें लगे रहोगे, आपकी लेबर उसी में धस जाएगी और जो उत्पादन आप चाहते हो वो उत्पादन आपको फिर भी नहीं मिलेगा। ये मैं अपना अनुभव बता रहा हूँ। तो आप सिंपल विधि से खेती करिए। किसान साथियों, अब आते हैं खादों पे। कई मेरे किसान भाई कहते हैं, मनोज भाई हमें एक चार्ट बना के दे दो, मनोज भाई कौन सा खाद मैं उसमें डाल लूँ बुआई में। किसान भाइयों, गौर से समझने की और सोचने की बात है कि खाद सिर्फ पाँच छः ही तो है, अब उसमें चार्ट क्या बनाना। सबसे बड़ी बात होती है खेती में सर किसान साथियों टाइम। एक तो बुआई का सही समय, जैसे अभी बुआई का सही समय आ गया है, आ, लेकिन कुछ मेरे किसान साथी बहुत बेकरार हैं कि भाई फरवरी की पंद्रह तारीख आ गई, अब मुझे गन्ना बो देना चाहिए सबसे पहले। बिल्कुल भी जल्दबाजी ना करें किसान भाइयों, गन्ने के लिए टेम्परेचर बहुत मायने रखता है, जमाव के लिए भी, अच्छी ग्रोथ के लिए भी। तो और बढ़ने दो अभी टेम्परेचर। सबसे अच्छा बुआई का समय शुरू होता है मार्च के पहले हफ्ते में। उसमें आप पूरे महीने में भी गन्ना लगाओ, वो इस बुआई से जो अगर आप अभी गन्ना लगाओगे इससे वो गन्ना अच्छा चलेगा, इसको पीछे छोड़ देगा। बिल्कुल भी जल्दी ना करें, पहली चीज़। दूसरी चीज़ किसान भाइयों, अगर आप कोई भी काम करते हैं बहुत दिमाग लगा के और बहुत ही मेहनत से और ये सोच के करना चाहिए कि भाई हाँ मेरा इसमें इंटरेस्ट है, मुझे सबसे अच्छा करना है। ऐसे नहीं कि भाई मैंने बो दिया गन्ना और छोड़ दिया। किसान साथियों, यहीं पे ही गन्ने की फसल पिछड़ती है। मान लीजिए आपने अगर गन्ना इस समय लगा दिया तो चाहे कुछ भी हो जाए आपको उसमें खरपतवार नहीं होने देने। अभी मैं खाद पे भी आऊँगा किसान भाइयों। सबसे पहली जो मैं बात बता रहा हूँ, गन्ना बुआई करने के बाद आपको उसमें खरपतवार नहीं होने देने, नहीं तो सारी की सारी मेहनत, सारे के सारे खाद बेकार हो जाएंगे। अब आते हैं खाद पे, जैसा कि मैंने बताया पाँच छः ही तो है खाद किसान साथियों, नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास।
सबसे ज़्यादा पौधे को इसकी ज़रूरत होती है। आप इसको किसी भी रूप में दे सकते हैं। जैसे आज मैं आपको एक परफेक्ट कॉम्बिनेशन भी बताता हूँ इसी के साथ साथ। जैसे आपका पाँच बीघे का खेत है, पाँच बीघे के खेत में आप तीन बैग सिंगल सुपर फास्फेट के लास्ट जुताई पे डाल के छोड़ दो, छोड़ दीजिए, बात ख़त्म। अब उसमें फास्फोरस भी चला गया शुरुआती अवस्था के लिए, उसमें आपका कैल्शियम चला गया, सल्फर चला गया, जो बहुत ही महत्वपूर्ण तत्व है। नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास के बाद कैल्शियम और सल्फर ही सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण पोषक तत्व हैं सभी फसलों के लिए, और गन्ने की फसल के लिए तो आ, बहुत अच्छे विकास के लिए कैल्शियम मस्ट खाद है, बहुत ही आवश्यक खाद है, ब्यात के लिए भी और जो है मोटाई के लिए भी। तो किसान साथियों, सिंगल सुपर फास्फेट मान लीजिए आपने दे दिया, तीन चार मेजर खाद आपने शुरू में ही डाल दिया बहुत अच्छी मात्रा में। अब खूड़ निकाल लो और एक बैग यूरिया में आप कोई भी माइक्रोन्यूट्रिएंट ले लो, या जब मैं बताता हूँ कि ह्यूमिक एसिड ले लो जो जमाव पे अच्छा काम करता है, ह्यूमिक एसिड लो, एक कीटनाशक लो और एक फंगस की दवा लो, एक बैग यूरिया में वो डाल के आप जब आप बुआई कर रहे हो, लाइनों में गन्ने टुकड़े बिछा दें, तब आप उसको डाल दो। तो किसान साथियों, ये आपके चार पाँच मेजर खाद आ गई उसी में ही। अब क्या करना है कि मान लीजिए पहला पानी आ गया, तब एक बैग डीएपी ले लो, थोड़ा सा यूरिया ले लो और किसान भाइयों उसकी निराई गुड़ाई पहले ही पानी पे शुरू कर दो, आपका गन्ना यहीं से ही अच्छा चलना शुरू हो जाएगा। अब इसके बाद कुछ किसान साथी दवाई के बारे में भी पूछते हैं कि मनोज भाई कोई दवाई ऐसी बता दो जो हम भी उसमें, दुनिया की हर दवाई की मैं बात कर रहा हूँ, किसी भी बड़ी से बड़ी कंपनी की मैं बात कर रहा हूँ किसान भाइयों, महंगी से महंगी दवा की मैं बात कर रहा हूँ, हर दवाई के 15 से 20 दिन के ही रिजल्ट है। चाहे आप कितनी भी धुरंधर दवाई ले आओ, कितनी भी महंगी दवाई ले आओ, कभी भी तीन दवाई चार दवाई का इस्तेमाल ना करें एक बार में। कभी भी किसान भाइयों पैसा ही खर्च करना है अपना। दो दवाइयाँ लेनी है, एक कीटनाशक और एक फंगस की दवा बुआई में। कोई भी सस्ती, जैसे रिजेंट ले लिया हमने, दानेदार अल्ट्रा रिजेंट जो आता है बायर कंपनी का, अच्छा अच्छी मात्रा लो उसकी, वो डाल के आप बुआई करो, उसके साथ कार्बेंडाजिम मैनकोजेब भी ले लो। तो बुआई हमारी कंप्लीट होगी। एसएसपी खाद डाला हमने, यूरिया डाला, यूरिया के साथ ह्यूमिक ले लिया थोड़ा सा, कोई माइक्रोन्यूट्रिएंट चाहो तो ले लो, नहीं कोई ज़रूरत नहीं है किसान भाइयों। अभी हमारे पास तीन पानी है गन्ने की फसल को खाद देने के लिए। तो किसान साथियों सही समय का चयन, ये हमारे सात खाद हैं, nitrogen, phosphorus, potash, calcium, magnesium और सल्फर। ये हमें देने हैं दो पानी तक, तीन पानी तक बांट बांट के। और किसान भाइयों उसके बाद जब हमारी फसल जम जाए, चालीस दिन, पचास दिन, साठ दिन की हो जाए, स्प्रे लगने लायक हो जाए, उस पर हमें हल्की फुल्की एनपीके लेनी है और कोई हल्का कीटनाशक लेके स्प्रे करते रहना है। किसान भाइयों हमारा गन्ना इसी से ही चलेगा। गन्ने की फसल में समय पे करा गया काम खादों से भी ज़्यादा रिजल्ट आपको देगा। यानी कि मान लो आपने बुआई कर दी और उसमें खरपतवार चढ़ गए, आपका ब्यात नहीं आएगा, आपके सारे खाद खराब हो जाएँगे। और किसान भाइयों, दूरी के बारे में मैंने आपको बता दिया। हालाँकि हो सकता है मेरी बात किसी को गलत लगे या बुरी लगे, लेकिन सच्चाई यही है किसान भाइयों, दस में से आठ किसान ने ट्रेंच विधि को फेल कर दिया। आप 28 इंच पे अच्छा आ, हमेशा अच्छा उत्पादन ले सकते हैं, इस पे मेहनत करो। अगर करके ही देखना है कुछ तो थोड़े क्षेत्रफल में उसको करके देखें, क्योंकि दूरी बढ़ाते ही किसान भाइयों बहुत सारे यंत्र भी हमें खरीदने पड़ते हैं, बहुत खर्चे करने पड़ते हैं खेती में। और किसान इस स्थिति में नहीं है कि भाई बार बार यंत्र बदले या उसको एक दो खेत में झटका लग जाए तो कुछ फ़र्क नहीं पड़ने का। तो किसान साथियों, यही बातें हैं। मैं समझता हूँ कि इस छोटी सी वीडियो में सारा सार छिपा हुआ है समझने वाले के लिए, लेकिन बताने वाले का काम होता है बताना सल्फ़र क्या करता है, फास्फोरस क्या करता है, कौन सा खाद क्या करता है। लेकिन मैंने आपको बता दिया कि छः सात ही खाद है, इसको आप किसी भी रूप में दे सकते हैं। जैसे हमने शुरू में अभी आ, सिंगल सुपर फास्फेट के साथ बुआई करी, अगर आप चाहें तो एनपीके खाद के साथ भी बुआई कर सकते हैं। आपको देखना है कि आपने कितना नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास बुआई में दिया, तो अब मुझे किस प्रकार तीन पानी तक इसको बांटना है। किसान साथियों, तीन ही पानी है शुरू के, जब तक हमें अच्छी मात्रा खाद की दे देनी चाहिए, उसी में ही हमारी फसल बन जाती है। और खरपतवार जैसे मैंने कहा आपकी अगर गन्ने में बिल्कुल नहीं होते तीन पानी तक तो फसल ऊपर चढ़ जाएगी और किसान भाइयों वो लास्ट तक फिर नहीं दबेगी। गन्ने की फसल ऐसी फसल है, अगर शुरू में अच्छी चलेगी किसान भाइयों, लास्ट तक वो दबती नहीं है। हल्के फुल्के कीटनाशक का इस्तेमाल ही करना है फिर हमें। तो किसान साथियों, आज की वीडियो में इतना ही। नए मेरे किसान भाई चैनल को सब्सक्राइब करें, समय समय पे मैं उनके लिए वीडियो लाता हूँ। धन्यवाद।